Hello everyone, welcome to Agri Focus. देखिए इस वीडियो में बेसिकली mango की क्रॉप के बारे में डिस्कस करेंगे जो I B P S F O के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और देखिए दो तीन पॉइंट इसमें ऐसे हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं mango को हम नेशनल फ्रूट, ये आपको सब पता होगा नेशनल फ्रूट है mango, और इसे हम बाथरूम फ्रूट के नाम से भी जानते हैं। तो एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन रेज होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि बाथरूम फ्रूट किसे कहते हैं, तो mango को ही हम बाथरूम फ्रूट भी कहते हैं। देखिए इसके बोटानिकल नेम यानी वानस्पतिक नाम की बात करेंगे तो मैंगीफेरा इंडिका, और जो कि ये एनाकार्डियसी कुल यानी फैमिली से बिलोंग करता है। देखिए एनाकार्डियसी कुल जो है एक जो काजू है केसम नट, तो वो भी एनाकार्डियसी कुल से ही बिलोंग करता है। देखिए इसके उत्पत्ति की बात करते हैं, देखिए इस, इसकी उत्पत्ति की बात करते हैं तो साउथ एशिया इंडो बर्मा जो इसका रीज़न है वहाँ से इसकी उत्पत्ति हुई है। बेसिकली आप याद रखिए इंडो बर्मा एग्ज़ाम में यही ज़्यादा रेज होने की पॉसिबिलिटी होती है। <clears throat> देखिए बात करते हैं मेजर प्रोडक्शिंग स्टेट यानी कि जहाँ पर यह इसकी प्रोडक्शन अधिक होता है। देखिए बेसिकली आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश जो हाई लीडर स्टेट है, और बिहार, बस दो याद रख लीजिए, आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश। और इसके बात करते हैं फ्रूट टाइप की, सॉरी ये टाइपिंग मिस्टेक होगी, यहाँ पर ड्रूफ होगा, ड्रूप, ड्रूप याद रखिए। हमने एक हमने एक वीडियो में पहले भी डिस्क्राइब किया था कि इसको याद रखने की ट्रिक, यानी कि जैसे कोई फ्रूट है, मतलब सभी फ्रूट नहीं, ज़्यादातर अधिकतर ऐसे फ्रूट हैं जिसमें एक हार्डनेस टाइप का सीड होगा, है ना, उसका जो फ्रूट टाइप होगा वो अधिकतर। देखिए बात करते हैं इसके एडिबल पार्ट की। देखिए एडिबल पार्ट क्या है, मेसोकार्प, ठीक है, यानी कि मेसोकार्प <clears throat> जो भित्ति है वो खाई जाती है। देखिए बात करते हैं इसमें विटामिन ए का ये रिच सोर्स है, इसमें विटामिन ए की अधिक मात्रा पाई जाती है। सो अगर क्वेश्चन ये पूछा गया एग्जाम में कि <clears throat> सबसे ज़्यादा विटामिन ए किस फ्रूट में पाई जाती है, तो mango एक ऐसा फ्रूट है जिसमें विटामिन ए की मात्रा सबसे ज़्यादा पाई जाती है। देखिए बात करते हैं एरिया, प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी। तो जो एरिया है इसका हाईएस्ट यूपी है। देखिए ये दो हज़ार आठ नौ का है, बट अभी तक रिपोर्ट के अनुसार जो हाईएस्ट एरिया है वो यूपी में ही है, ठीक है ना। तो ये अभी तक कोई भी चीज़ बदली नहीं, तो दो हज़ार आठ और नौ से अब तक का यही है। और इसका प्रोडक्शन आंध्र प्रदेश में अधिक है, प्रोडक्टिविटी <clears throat> इसकी 5.5 मिलियन टन है। देखिए ये बेसिकली आप ये स्किप कर सकते हो और ये भी स्किप कर सकते हो, यो भी। हाँ ये याद रखिएगा प्रोपगेशन मेथड यानी कि इसका प्रवर्धन किस प्रकार होता है। देखिए बात करते हैं अगर हम कमर्शियल लेवल पर कर रहे हैं तो वीनियर ग्राफ्टिंग से हम कर सकते हैं, ये काफ़ी यूनिक मेथड है और बेसिकली स्पेशल mango के लिए भी किया जाता है, अदर दूसरी क्रॉप में भी होता है। बेसिकली हम mango के लिए ज़्यादा सूटेबल है। तो वीनियर ग्राफ्टिंग इसका कमर्शियल प्रोपगेशन मेथड है, याद रखिएगा। और इसकी जो हाई डेंसी डेंसिटी प्लांट होगा, यानी कि अधिकतर जो डेंसिटी होगी प्लांट की वो होगी आम्रपाली वैरायटी, याद रखिएगा काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है। आम्रपाली, आम्रपाली वैरायटी होगा जिसकी हम प्लांटिंग डिस्टेंस रखते हैं plant to plant, row to row, plant to plant vary करेगा दस मीटर, दस मीटर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए mango क्रॉप में ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है नहीं, बट जो हम हैं काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है वो हम आपको बता रहे हैं, तो अपने नोट डाउन में नोट कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए बात करते हैं अलग-अलग स्टेट की वैरायटी की, यानी कि उनकी वहाँ पर क्लाइमेट और जो वहाँ पर क्लाइमेट की और कंडीशन अलग-अलग वेरी करती हैं, तो उसके अनुसार भी वैरायटी जो है वहाँ पर सूटेबल जो होंगी वो डिस्क्राइब कर रहे हैं। देखिए ज़्यादा रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, कुछ यूनिक ही कर लेंगे वो काफ़ी है, मोर देन सफिशेंट होगी। चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं बिहार की, जरदालू एंड लंगड़ा, ये काफ़ी यूनिक है। डायरेक्ट क्वेश्चन भी रेज होता है कि जरदालू किसकी वैरायटी है, तो mango. और इसमें बॉम्बे ग्रीन काफ़ी यूनिक है, बॉम्बे ग्रीन ये याद रखिएगा। और आप हाँ गुलाब ये है ना, गुलाब खास ये भी। और इसमें आप गुजरात में, गुजरात में आप एक तोतापरी काफ़ी यूनिक कर आ, और एक आप याद रखिए पंजाब में चौसा दशहरी और मालदा, ये तो पता भी होगा आपको काफ़ी हद तक। राजस्थान में देखिए बॉम्बे ग्रीन, बॉम्बे ग्रीन बिहार में भी है और राजस्थान में भी है, तो याद रखिएगा। बॉम्बे ग्रीन काफ़ी एक अलग नाम, डिफरेंट वैरायटी है, जो नेम भी इसका अलग है बॉम्बे ग्रीन, तो बेसिकली याद रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बॉम्बे ग्रीन तो याद रख सकते हैं। और बाकी तो आपको पता ही है। देखिए तमिलनाडु में याद रखना है अल्फांसो, तोतापुरी ये, और एक बंगालपाली, और बस इतना रखिए, रख लीजिए, ये मोर देन सफिशेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए गाइस देखिए mango की कुछ ऐसी वैरायटी के बारे में डिस्कस करेंगे जिनके अलग-अलग कैरेक्टर हैं। ये काफ़ी यूनिक हो जाती है, कई बार एग्जाम में डायरेक्ट इनसे क्वेश्चन रेज होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है अलग-अलग कैरेक्टर्स हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं अल्फांसो। अल्फांसो क्या है, मोस्ट पॉपुलर वैरायटी है इंडिया की जो एक्सपोर्ट के लिए काफ़ी यूनिक है, और ये स्पॉन्जी टिश्यू से <clears throat> सस्टे सस्टेनेबल है। और देखिए अगली वैरायटी है आम्रपाली, हाई डेंसिटी वैरायटी। देखिए याद याद रखिएगा जो अल्फांसो है वो है मोस्ट पॉपुलर वैरायटी जो एक्सपोर्ट के लिए है, और जो आम्रपाली है हाई डेंसिटी है, तो याद रखिएगा इनमें बेसिकली मेजर डिफरेंस है ये। और बात करते हैं हम अब आ, हाँ बंगनापाली, देखिए ये मेन कमर्शियल वैरायटी है आंध्र प्रदेश की, ये भी काफ़ी यूनिक है, याद रखिएगा। और Chausa sweetest sweetest variety of mango, direct question raise पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है, तो चौसा याद रखिएगा। और फजली लेट मैच्योरिटी यानी कि लेट थोड़ी सी जो ये पकती है वैरायटी। और एक केसर, केसर देखिए यूनिक है, कई बार अलग अलग एग्जाम में पूछा गया केसर किसकी वैरायटी है, तो mango की है। करते हैं हम Lal Sindhu variety, powder mildew resistant variety है। पाउडर मिल्ड्यू जो कि एक इसका मेजर डिजीज़ है mango का, तो पाउडर मिल्ड्यू से रेसिस्टेंट कौन सी वैरायटी है, लाल सिंदूरी। और एक बात करते हैं, हाँ वेरी इंपॉर्टेंट है, ये है ऑफ सीज़न, ऑफ सीज़न जो वैरायटी है वो है निरंजन। तो बेसिकली इनके दो तीन ही याद रखिएगा आप, वॉलंटियर सारे रख सकते हैं, बट दो तीन वैरायटी ऐसी है जिनकी काफ़ी यूनिक कैरेक्टर है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आप एक वैरायटी याद रखिएगा, रोसिका, यह है म्यूटेंट वैरायटी। क्वेश्चन आ सकता है कि mango कौन सी वैरायटी म्यूटेंट है, तो म्यूटेंट बेसिकली एक जेनेटिक का पूरा टॉपिक है जिसे आगे चलकर पूरी तरह डिस्क्राइब करेंगे। बस इतना जान लीजिए अभी के लिए कि म्यूटेंट वैरायटी mango कौन सी है, तो रोसिका। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में डायरेक्ट रेज होता है कि रोसिका वैरायटी से रिलेटेड कौन सा जेनेटिकली फंक्शन है, या फिर ऐसा आ सकता है कि म्यूटेंट वैरायटी कौन सी है। एग्जाम एग्जामिनर आपको कैसे भी घुमाए बट आपको घूमना नहीं है, है ना। अगर रो म्यूटेंट आया तो रोसिका अपना पॉइंट जो अपना ऑप्शन होगा वो सही ऑप्ट करेंगे। देखिए एक क्वेश्चन है रुमानी, रुमानी जो है एप्पल शेप यानी कि एप्पल के आकार की वैरायटी है जो रुमानी। क्वेश्चन डायरेक्ट रेज होता है कि एप्पल के आकार की वैरायटी कौन सी है, तो रुमानी है ना, apple shape variety of mango Rumani, तो याद रखिएगा। एक वैरायटी है इंपॉर्टेंट सिंधु, सिंधु है सीडलेस वैरायटी यानी कि इसमें बीज नहीं होता है ना, तो याद रखिएगा तीन वैरायटी काफ़ी यूनिक है। एक तो रोसिका जो कि म्यूटेंट वैरायटी है, रुमानी जो एप्पल शेप की है, और सिंधु जो सीडलेस वैरायटी है, है ना। तो तीन याद रखिएगा, और दो तीन हमने आपको ऊपर बताई तो याद रखिएगा, काफ़ी यूनिक है इनके कैरेक्टर जो एग्जाम में फर्दर अलग अलग टाइप से देखने को मिलते हैं। सो आप इसको स्किप कर सकते हैं, इसमें ऐसा कुछ खास नहीं है। चलिए गाइस अगले आ, आगे मूव करते हैं। देखिए एक ना एक क्वेश्चन यहाँ से पुटअप होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी होती है कि जो भारत में टेन पॉली मेमरोनिक वैरायटी है, यानी कि बहु भ्रूणीय जो वैरायटी है में दस है।
यानी कि आपने कई बार देखा होगा, जैसे कि हम mango के सीड है, mango के सीड अगर हम धरती में मतलब लगाते हैं, यानी कि उसकी सोविंग करते हैं, तो उससे एक ही एक ही पौधा निकलता है ना, वो क्या होगा, एक गुण, यानी कि एक गुणिता, लेकिन यहाँ पॉलीमेम्ब्रोनिक है, बहुगुणिता, यानी कि एक सीड से दो तीन प्लांट निकल जाएँ तो उसे कहते हैं पॉलीमेम्ब्रोनिक। ये सारे जेनेटिक के आ, कुछ टर्म हैं जो आगे चलकर पूरी तरह अच्छे से डिस्क्राइब होंगे। देखिए, और जो ये वैरायटी है, एक तो ओलर, ये काफ़ी यूनिक है। क्वेश्चन ये भी डायरेक्ट रेज होता है कि पॉलीमेम्ब्रोनिक वैरायटी कौन सी है, तो ओलर याद रखिएगा, काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है। और एक याद रखें मुलगोवा, ये भी काफ़ी अच्छी वैरायटी है बस। और एक ये इनमें से हाँ ये चंद्र चंद्र किरण, ये याद रखिएगा, तो काफ़ी यूनिक वैरायटी है जो पॉलीमेम्ब्रोनिक वैरायटी है। देखिए, और एक ये टेबल है, ये भी काफ़ी यूनिक है, इससे डायरेक्ट रेज होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी होती है कि जो हाइब्रिड वैरायटी है mango की, वो किस किस के क्रॉस से मिलकर डेवलप की गई है। तो देखिए, हम एक एक कर बेसिकली एक एक करके सबको जानेंगे। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं मलिका। मलिका यह है नीलम दशहरी। नीलम दशहरी, देखिए इसे आप याद रख सकते हैं, N D sorry N D M, N से क्या है नीलम, दशहरी से क्या है, डी से क्या है दशहरी, और एम से मलिका। तो याद रखिएगा, इस तरह आप याद रख सकते हैं। और देखिए दूसरी वैरायटी है जो आम्रपाली, ये भी हाइब्रिड वैरायटी है। ये बेसिकली आप याद रखेंगे डी एन ए, डी से दशहरी, एन से नीलम और डी से सॉरी एन डी ए, ये यहाँ पर ए है, सॉरी सॉरी ए से आम्रपाली। तो इस तरह याद रखिए। रत्ना याद रखिए एन ए आर, एन से नीलम, ए से अल्फांसो और आर से रत्ना। और इसमें Sindhu R A S, R से रत्ना, ए से अल्फांसो, एस से सिंधु। तो इस तरह याद रखिएगा। एक तो आप मलिका, आम्रपाली, रत्ना, सिंधु, बस ये ये यूनिक है जो एग्जाम में डायरेक्ट रेज होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि किन हाइब्रिड से मिलकर डेवलप हुई है mango की हाइब्रिड वैरायटी है। तो आप बेसिकली अपने दिमाग में ये ट्रिक बनाइए, है ना, और इससे जो फर्स्ट वैरायटी का जो ये है, जैसे आर होगा, नीलम हो गया, रत्ना हो गया, तो इससे आप रिलेट कर सकते हैं, तो याद रखिएगा। और इसमें आप एक एक ही ये याद रखिएगा, मंजीरा है ना, यह है रोमानी और नीलम से, बस।
ये याद रखिएगा, काफ़ी यूनिक है। देखिए आप जैसे हम याद रखते हैं तो याद रखने में कई बार प्रॉब्लम होती है, यानी कि याद रखते हैं भूल जाते हैं। देखिए बार बार रिवाइज करने से ही कोई भी चीज़ याद होगी, है ना। लगभग छः बार अगर आप रिवाइज़ करेंगे, जैसे आज किया, कल किया और फिर दो तीन दिन बाद किया और लास्ट में संडे वाले दिन हफ्ते में दोबारा जो नोट्स बनाया उसे रिवाइज़ किया। बेसिकली एक किसी भी बुक का टेक्स्ट बुक हो या अपना नोट्स हो, ऐसे रिवाइज़ करने का यही एक बेस्ट मेथड है और इसी से डाटा याद रह सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए कुछ इसकी न्यू वैरायटी है जो आई ए आर आई से रिलीज़ हुई है, जैसे पूसा सूर्या, पूसा अरुण अरुणिमा। देखिए आम्रपाली और ये हुआ सैतनेसन्स के जो वैरायटी है इनसे डेवलप हुई है, है ना। और एक अक्षय सिलेक्ट फ्रॉम दशहरी, दशहरी से सिलेक्ट की गई है। देखिए एक इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ है कि only zero point one percent flower perfect develop fruit to mature, यानी कि अगर हमारे आम के कोई पेड़ है उस पर जितना भी उसके फ्लावर यानी कि आए हुए हैं कि जितना भी, तो उनका 0.1% ही एक परफेक्ट तरीके से मैच्योर होगा और जो हमें बाद में आम यानी कि फ्रूट प्राप्त कराएगा। तो देखिए ये बेसिकली काफ़ी यूनिक है, 0.1, 100 में से 0.1, तो याद रखिएगा 100 में से 0.1, तो इतना ही परसेंट जो है ये अच्छी तरह जो फूल है जो हमें फल प्रोवाइड कराते हैं। देखिए number of perfect flower found highest Langda और लोएस्ट इन रोमन वैरायटी जो है इन पे अच्छी तरह जो परफेक्ट फ्लावर हमें दिखाई देते हैं, मिलते हैं। और ये एक केमिकल है जिसे हम पाँच से दस परसेंट फ्लावर को इंडक्शन करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। इस केमिकल का नाम पैक्लोब्यूट्राजोल है, जो हम <clears throat> पाँच से दस पी पी एम में आता है, जिसका हम छिड़काव करते हैं और इसे फ्लावर की मात्रा बढ़ा सकते हैं। <clears throat> देखिए अगर फ्लावर की अगर अधिक होगा, यानी कि 0.1 से अधिक होगा, तो जब तो प्रोडक्शन अधिक होगा, है ना। तो प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए काफ़ी केमिकल यूज़ करते हैं। देखिए बेसिकली mango में जो इसका पोलिनेटर जो काम करता है, यानी पोलिनेशन का काम करता है, वो एक हाउस फ्लाई है। तो काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है, एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाता है कि आम में पोलिनेशन किसके द्वारा होता है, तो हाउस फ्लाई। और इसमें सी एन यानी कार्बन नाइट्रोजन का रेशियो टेन रेशियो वन पाया जाता है। देखिए इससे इस टेबल को आप स्किप कर सकते हैं, इसमें कुछ खास है नहीं, अगर वॉलंटियर याद रखना चाहे रख सकते हैं। प्लांट एज है, अगर एक साल का है तो नाइट्रोजन टेन डालते हैं। और यहाँ पर पी टू ओ फाइव है, सॉरी ये typing mistake, P two O five, phosphorus पचास और के टू ओ यानी पोटास जो है हंड्रेड। और इसी तरह आप ये याद रख सकते हैं, बस बेसिकली अगर याद रखना चाहिए पी टू ओ है।
देखिए इसका एक एग्ज़ाम ओरिएंटेड क्वेश्चन ये है कि जो cluster in mango is now है झुमका, तो क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकते हैं कि झुमका किसके रिलेटेड है, यानी कि झुमका जो mango ये टर्म है, ये जो नेम है ये किससे रिलेटेड है, तो आपको चार ऑप्शन पाँच ऑप्शन मिलेंगे फ्रूट के, तो उनमें से mango आपका सही ऑप्ट होगा। तो याद रखिएगा क्लस्टर को हम झुमका के नाम से भी जानते हैं। Which is due to improper pollination, ठीक है ना। तो इनमें से जो झुमका है ये इम्प्रोपर पोलिनेशन के कारण होता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, देखिए हार्वेस्टिंग पीरियड की बात करते हैं। बेसिकली आपको सबको पता भी होगा, मार्च से लेकर मध्य अगस्त तक इसकी हार्वेस्टिंग की जाती है। देखिए कुछ लेट वैरायटी है, जैसे आपको आगे पहले मेंशन किया हुआ है, जैसे फजली हो गया, तो ऐसी वैरायटी चौसा हो गया, जो लेट वैरायटी है इनको हम दशहरी लंगड़ा की हार्वेस्टिंग करने की बात करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए देखिए एक एग्ज़ाम में डायरेक्ट क्वेश्चन रेज होता है कि जो एक अच्छा mango की वैरायटी होगी उसमें कितना टी एस एस होगा, तो ये बीस परसेंट होगा। काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है, डायरेक्ट रेज होता है कि mango की एक अच्छी वैरायटी में टी एस एस कितना होगा, तो आप याद रखिएगा बीस परसेंट। बात करते हैं स्टोरेज कंडीशन की, जहां हम mango को स्टोर करके रखते हैं। टेम्परेचर की बात करते हैं तेरह डिग्री सेल्सियस, जो कि हम बनाना में भी इतना ही है, तो याद रखिएगा। एक होती है रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ये पिचासी से नब्बे परसेंट, काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है। और एक स्टोरेज पीरियड तेईस सप्ताह तक हम इसे स्टोर करके रख सकते हैं। और ये है फ्रीजिंग पॉइंट वन परसेंट। तो बेसिकली आप इसको दो पॉइंट याद रखिए, इसमें टेम्परेचर कितना है और एक स्टोरेज पीरियड, बस ये आपके याद रहेगा, एक फ्रीजिंग पॉइंट है ना। और आप इसका ये छोड़ सकते हैं। हाँ, एक डिसऑर्डर और डिजीज़ पेस्ट है, ये काफ़ी यूनिक है, डायरेक्ट क्वेश्चन रेज होता है पूरी पूरी। जैसे इंटरनल फ्रूट <clears throat> नेक्रोसिस, इसमें क्या होता है, जो हमारा mango होता है, mango का जो mango है, जो उसका अंदर का जो पार्ट है यहाँ पर, इसके टिश्यू हैं जो गलने लगते हैं, सड़ने लगते हैं, तो इसे हम इंटरनल फ्रूट नेक्रोसिस के नाम से जानते हैं, जो कि बोरोन डेफिशिएंसी, बोरोन की कमी कारण होता है, जिससे mango बाहर से ब्लैक सा पड़ जाता है ना। तो एक एक होता है scab burning, scab burning post harvest disorder, यानी कि हार्वेस्ट होने के बाद कई बार mango आपको ब्लैक ब्लैक से दिखाई पड़ता है, उसे कहते हैं स्कैब बर्निंग। और एक होता है mango फार्मुलेशन। mango फार्मुलेशन में क्या होगा, ये फ्यूजोरियम मिलेनिफोरम जो इसका कोज का नेम है, इसके कारण होता है। स्प्रे हम स्प्रे करते हैं एन ए, यानी कि नेफ्थलीन एसिटिक एसिड 200 पीपीएम में हम इसका स्प्रे करते हैं, जिससे mango फार्मुलेशन से हमारे पौधे को हार्मफुल हार्म नहीं हो पाता। और एक बात करते हैं ब्लैक टिप की, काफ़ी एग्ज़ाम में कई बार पूछा जाता है ब्लैक टिप किसके रिगार्डिंग है, तो mango. देखिए ब्लैक टिप क्या है, जैसे mango है, mango के ऊपर बारीक बारीक से ब्लैक जो है धब्बे दिखाई पड़ते हैं। देखिए ये क्या होता है बेसिकली सी ओ टू और sorry S O two, C O two और सी ओ टू के कारण होता है। जैसे कहीं पर ईंट पकाने के लिए भट्टे हैं तो वहाँ पर ये जो डिसऑर्डर है ज़्यादा दिखाई पड़ता है। तो आप इस पर बस बोरोक्स बोरेक्स है जो उसका zero point eight P P M percent का छिड़काव कर, उससे क्या होगा, एक बोरो बोरेक्स के एक आम पर हमारे लेयर चल जाए, लेयर परत के रूप में वो एक उसे कवर कर लेगी, जिससे ब्लैक टिप दिखाई नहीं पड़ने का और मार्केट में इसकी अधिक से अधिक प्रोडक्शन मिलेगा और जिससे हमारी प्राइस वैल्यू ज़्यादा मिलेगी। देखिए बात करते हैं mango mealybug. Mango mealybug इसका एक मेजर पेस्ट है। देखिए mango मिलीबग का क्वेश्चन एक इसके रिगार्डिंग एक क्वेश्चन बनता है कि जो आम में जो mango मिलीबग है उसके रेसिस्टेंट के लिए यानी कि उसके नियंत्रण के लिए क्या करें। देखिए जैसे mango का जो ये पेड़ है इसके हम चारों ओर जो पोलोथीन है इसकी बैंडिंग करते हैं, जिससे मिलीबग क्या है, मिलीबग, हाँ और एक एक आपके नॉलेज के लिए बता दूँ, जो मिलीबग है उसके जो अपने रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो हैं उससे जो एग प्रोड्यूस होंगे तो वो अपने एग है ना, तो भूमि के अंदर यानी कि मिट्टी में ही उनको <clears throat> उनका डेवलपमेंट होता है। तो जैसे ही उनसे मिलीबग तैयार होगी और वो पेड़ पर ऐसे ऊपर की ओर चढ़ेगी, तो जो हमने बेंडिंग की हुई है तो उससे वो स्लिप होंगी, है ना, तो इसीलिए हम एक बेंडिंग है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि बेंडिंग प्रैक्टिस कि, किस फ्रूट के लिए सूटेबल है, तो mango के लिए बेंडिंग पॉलीथीन बेंडिंग सूटेबल है। किसके रिगार्डिंग, ये है mango मिलीबग के लिए। तो आ, कुछ पॉइंट थे ये mango क्रॉप के रिगार्डिंग जो एग्ज़ाम में काफ़ी यूनिक है। देखिए गाइज़, आप हमारे चैनल के साथ इसी तरह जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सेशन अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा, बताइएगा कि आपको आगे इसी तरह की वीडियो चाहिए या फिर कुछ अलग चाहिए। सो।